और बड़ी खबर इस वक्त आ रही है किशन गंसी जहाँ पर बंगलादेशी घुसपैट की कोशिश की गई है। और इस खबर पर जैदर जानकारी के साथ निम्जेटिन समवादा था आशीश जोड़ चुक है आशीश क्या जानकारी मिल रही है इस वक्त क्या कुछ एहतियात के तौर पर बॉर्डर इलाके में किया जा रहा है। उन्हें भी समझा बुजा कर वापस किया गया है। लोकल पुलीस और ब्स दोनों इसमें बागितारी होकर समझा के लोगों को समझा बुजा कर भेजने का प्रयास कर रहे हैं। फिर भी ऐलर्ट है पूरे देश में जहां पर बॉर्डर के बगल में ऐलर्ट है उसमें पूरी मुस्तेदी रखी जा रही है। ब्स प के बड़ी अधिकारी लगातार केंप कर रहे हैं और सारे चीज के मुनिटिंग कर रहे हैं। प्रवेश करने के कोशिश कर रहे हैं। जो पुलिस है उनको आप देख सकते हैं जो इस इलाके में चलकत भी करते हुए आपको देख रहे होंगे। इसलपूर के बॉर्टर इलाके में ये प्रयास किया जा रहा था बांगला तेशी नाकरिकों के तरफ से कि भारतिय सीमा में वो प्रवेश कर सकें। हाला कि लोकों की सतरकता जो थी वो यहां पर काम आई है और फिर इन सभी को समझा बुझा कर वापस लोटाया कया है। तो एक बड़ी परिशानी इस वक्त पस्षिम मंगाल के इसलपूर बॉर्टर की एकटना है और ये जो बॉर्डर का इलाका है ये बिहार को भी छूता है कि शिनकंच के इस इलाके से ये सटा हुआ हाला कि आपको यहां पर बड़ी संख्या इन बंगलादेशी नाकरिकों की तरब से भी जाहर की गई है और जो राज्य अस्तर पर भी इसे लेकर बहुत कम भीरता से देखा जा रहा है क्योंकि ये माना जा रहा है कि तकरीबन एक से डेर करोड की जो आबादी है वहां से भरतिया सीमा में प्रवेश करना चाहती है और जितने भी बॉर्डर के इलाके हैं जो पशिन बंगाल के सीमा से सटे हुए है और उन इलाकों में ये घुसपैट जो है वो संभोता इसका प्रयास किया जा सकता है और ऐसे में बंगले तेशी नाकरिकों के इस कोशिश को नाकाम किया क्या है एक्सक्लूसिव तस्वीर इस वक्त आपके टिवी स्क्रीन पर हाला कि यहां पर एहतियात के तौर पर देखें सिर्फ यह जो आपको घिराबंदी नजर आ रही होगी इसी के इस तरफ बिहार की ये सीमा हो जाती है भारत की ये सीमा हो जाती है और उसके दूसरे तरफ अगर आप जाएंगे तो ये सीमा जो है वहाँ पर पशिम बंगाल और फिर उसी इलाके से सठा हुआ बंगलादेश की सीमा से लोगों की आवाजाही का प्रयाज जो है वो किया जा रहा था इस घुसपैट की कोश्चिश को हाला की वक्त रहते नाकाम किया क्या है लेकिन एक बड़ी चुनौती है और ये चुनौती सिर्फ इस इलाके के लिए तमाम उन बॉर्ड वले इलाकों के लिए है जहां पर चौक्सी तो बढ़ती जा रही है लेकिन असानिये लोकों को भी सचेत रहने की जरूरत है उन्हें भी सावधान और सचेत रहना इसलिए जरूरी है क्योंकि 24 आपको पता होता है कि आपकी इलाके के लोग ये हैं या न